हेलो दोस्तों नमस्कार मैं प्रसान सरमा इमाइनेट इस्टेडी में आपका शौगत करता हूँ जैसा कि आपको ये दिख रही होगी कि वैप अपने लगभाग अपने नोटिफिकेसन के गेट खोल रहा है तो ये जो पांस मिनट का वीडियो है इसे आप ध्यान से सुने लग लगभाग आपके जिंदगी में काफी बदलाओ आएंगे तो इसे ध्यान से सुनें और समझें जो हो MP पुलिस की वरती आने वाली थी लगभाग नोटिफिकेशन आने वाला है मद्द प्रदेश जो ब्यापम है ये लगातार चालू कर रहा है तो एक चीज हम इसमें सोचे हैं कि जब तक नोटिफिकेशन नहीं आता तो क्या उसका पूरा हमको इंतजार करना एक सबसे बड़ी वेपकूफी होगी तो इससे आप एकदम समझें अच्छे से कि इंतजार बिल्कूल नहीं करना है इसको हमको समझना एकदम बहुत बड़ी वेपकूफी है ये तो हम थोड़ा सा और ांगे भी जाने के लिए सोच सकते हैं तो यह हमारे समझने का लास्ट अंच्छा सकता होती है कि जैसिर मतौब पसीना आपको जादा बहाना बढ़ता है benefit कम होते हैं लेकिन अगर उतने नमें आप प्रधान अरक्षक में कर सकते हैं तो उसमें आपको benefit ज्यादा मिलेगा पसीना कम बहाना पड़ेगा और लगभग जो प्रधान अरक्षक होंगे वो आपके under में ही काम करेंगे तो इसलिए थोड़ा सा इस चीश को समझें और ये मान के चलें कि क्या हम सिर्फ आरक्षक बनके जीडी के लिए सिर्फ नौकरी करने के प्रयास कर रहे हैं जना हो हम त्यारी करेंगे थोड़ा सा इसके बारे में और आंगे चर्चा करते हम तो देखें जैसे ये आ रहा है अपना पद नाम है और ये दोड़ा है जैसे आरक्षक के लिए हम देखते हैं जीडी के लिए तो हमको दोड़ने के लिए सोची सिर्फ दो मिनट 45 शेकंड में हमको 800 मिंटर के दोड़ दोड़नी होती है वही दोड़ के लिए हम बात करें प्रधान अरक्षक की तो उसमें हमको 4 मिनट मिलते हैं अब देखें यहाँ पर पसीना हमको कम बहाना पड़ रहा है बेनिफिट हमको ज्यादा होंगे गोला फैक यह दी बात करें तो वो ज्यड़ी के लिए हमको 19 फित फैकना पड़ता है तो प्रधान अरक्षक के लिए हमको 15 फित फैकना पड़ता है देखें कितना बड़ा दिफरेंस है उसमें 2 मिनट 45 शेकंड में हमको 800 मिंटर दौड़ना है तो जो अपनी आरक्षक की भरती है उसमें हमको 4 मिनट में 800 मेटर दोड़ना आएदे कि कितना डिफरेंस आ रहा है गोला फेक की यदि हम बात करते हैं तो उसमें हमको गोला फेक 19 फिट फेकना पड़ता है जबकि आरक्षक में प्रधान आरक्षक में हमको 15 फिट फेकना पड़ता है यदि हम लंबी कूद की बात करते हैं तो यदि हम GD की तैयारी करते हैं आरक्षक की बात करते हैं तो हमको 23-23 फिट की अबश्यक्ता पड़ती है और यदि हम अपने प्रधान अरक्षक की बात करते हैं तो हमको 10 फिट की आवे शक्ता पड़ती है और देख सकते हैं आरक्षक है जो हमारे ट्रेड मैन में होते हैं चालक होते हैं उनके लिए 3 मिनट होती है उनके लिए गौर बाकी चीजे नहीं होती है अनिवायर नहीं होती है भूत पूर सैनिक के लिए 3 मिनट 15 फिट होते हैं गोला 15 फिट होता है लंबी को 10 फिट होती है ऐसी होम गार्ड सैनिक के लिए भी होता है 15, दिनमिनट 15 सैकर, गोला 17 फित वहाइगना होता है, 12 फित होता है थो ऐसा हम सोच सकते हैं कि क्या हम को सिर्फ जी डी चाहिए आरक्षक क्या हम उसके आंगे नहीं सोच सकते हैं तो जो हमारे पास परियाप समय है दोस्तों तो हम बिल्कुल फुल उसका उपयोग कर सकते हैं और अच्छी मेहनत कर सकते हैं तो हम तो यह कहेंगे कि आप अरक्षक के भरोसे मत बेटिये प्रधान अरक्षक बनिये SI बनी अगर अब graduation हो रहे हैं तो SI की तयारी करिए और SI के बारे में भिस्तार सम्चर्चा करेंगे आँगे चलके तो अब इसके बारे में थोड़ा सा और आँगे देखते हैं तो जैसे अपना यह देखिए जो MP पुलिस कॉंस्टेबल है उसकी परिक्षा निम्नानुसर है और कुल मिला के हमको 100 नमर का आता है तो उसे हम यह देख सकते हैं जैसे 40 नमर का हुआ 30 नमर का हुआ 20 नमर का हुआ 10 नमर का हुआ बाकी अब थोड़ा सा गर मेहनत करना चाहें तो लगभग यह हो शकता है तो इसे आप पूरा कलियर कर लें 40 है 30 है 20 है 10 है तो इतने चीज में अगर हम थोड़ा सा मेहनत कर सकते हैं तो हमारा प्रधान रख्षक भी निकल सकता है और हम निकल सकते हैं ऐसा करके इसको हम इसमें टोटल सो नंग सो वंग के आते हैं तो इसे आप अभी से सलेबश को समझ के और अच्छे से डिपली उसका एक टाइम टेबल बना कि जब तक नोटिफिकेशन नहीं आता तो तब तक हम उसकी तयारी एकदम अच्छे से बना शकते हैं एकदम अपने आपको प्रिपेर क कर शकते हैं और प्रदाना रख्षक के हिसाब से भी करें हम तो कहेंगे अगर ग्रेजिएट लिवल के हैं तो SI के हिसाब से भी करिए देखिए अभी थोड़ा सा मेहनत करने में हमको समझ में आता कि अरे बापरे रात में हमको उठना पड़ता है हम दिन में नहीं सो पाते अपना काम नहीं कर पाते घूम नहीं पाते एंज्वाय नहीं कर पाते लेकिन दोस्तों जब हमारे पास बरदी आ जाती है कुछ न कुछ पावार आ जाती है तब हमको रियल में मज़ा आता है फिर हमारे जेब हमेशा गरम होते हैं तब रियल टीम हमको जिंदगी जीने का म पर देखते हैं तो ऐसे इसकी प्रोसस होती है इसमें जो हम ग्रेड पे देखते हैं अब यहां पर थोड़ा सा देखेंगेस करें कि जो आरक्षक संबर्ग है उसका ग्रेड पे हमको 19 शो मिलता है जो आरक्षक का ग्रेड पे है वो हमको 19 शो का मिल रहा है उसके बाद जो हमारा देखी प्रधान आरक्षक है वो कम्पूटर लेवाल पर आता है उसका हमको 21 शो मिल रहा है लेकिन जो सहायक उप निरीक्षक है जिसे हम ASI बोल सकते हैं, उसके लिए भी ग्रेट पे 24 होता है, हलाकि उसकी भरती कभी का बार अलग शे आती है, लेकिन अधिकांस थाब कई वास ऐसा हो रहा कि जब पुलिस की भरती आ रही है, तो साथ में नोटिफिकेशन वो दे देता है, तो इसलिए दोस्तों उसके अच अच्छे से एकदम सब क्या कैसे करें हैं, कि मतलब प्रधान अरक्षक की तयारी करें, MP पुलिस के भरोसे मत बठें, अगर ग्रियेशन लेबल के हैं, तो इसको करें और जादा से जादा दोस्तों को पूरा सालेबस ये क्लियर करें, जितना हम इसको बताएं हैं कि अपना बार घर में और वीडियो देख लें एकदम ध्यान से, तो पूरी प्रसेस समझ में आ जाएगी और लगबाग आप पढ़ेंगे, तब फिरो कुछ मज़ा ही अलग होता है वही, नौकरी है, पैसे हैं, आप हीरा की तरह चमकने लगेंगे, तो इसलिए ध्यान से एकदम मन ल झाल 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 झाल